हलो फ्रेंट्स स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल मोबल्ट्रिक्स पॉइंट पर दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा क्या आपका फेस्बूक पर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है यहापर देखिए अगर आपका फेस्बूक पर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो खास करके आप आज का ये वीडियो सिर्फ आपके लिए ही है दोस्तों अगर आपने आज का ये वीडियो देख लिया तो आप जस्ट वन मिनिट पर ही आप अपना इस प्रॉब्लम का सॉल्व आप खूद कर सकत हो तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चोटा सा रुकेश करता हूँ इस वीडियो को अभी दक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करके रखिया फ्रेंड्स चलिए वीडियो शु nytt s prefer आजाना है सबस्ते आपको अपना mobile phone का setting पर आपको आना है और setting पर जब आ जाएंगा यह पी आपका सामने पर इंस्टॉल इड एप भी आ सकता है दोस्तों अगर आपका मोबाइल फोन पर एप मेनेजमेंट पर यह आ रहा है तो बहुत अच्छा बात है अगर यह नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपका मोबाइल फोन पर यह इस पर आप देखिए इंस्टॉल इड एप करके कोई आप इस पर आप क्लिक कर दीजिए दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यह पेज आपका सामने में बिलकुल ही खुल कर आ जाएगा यहाँ पर आपको देखने को में लिगा एप लिस्ट आपको एप लिस्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपको मुबाइल फोन पर एप है यहाँ पर बिल्कुल ही आ जाएगा तो दोस्तों यहाँ से इन वे से आपको अपना मुबाइल फोन का फेस्बुक को यहाँ से डून ले रहा है और दोस्तों यहाँ पर फेस्बुक को डून के फेस्बुक पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको याद रहना होगा क्योंकि यहाँ पर clear data करने के बाद यह facebook का data बिल्कुल ही clear हो जाएगा और आप अपना facebook को फिर facebook पर login करना पड़ेगा आपका username और password facebook पर फिस login करके आपका इस problem का solution करके आप login करना होगा तो दोस्तों सबसे पहले आपको जान लेना होगा आपका facebook पर username और password यूजर नेम को तो आपका पता होगा लेकिन password आपको बिल्कुल ही पता रहना पड़ेगा तो दोस्तों यहाँ पर आई स्पेस पर आने के बाद यहाँ पर आपको clear data पर click कर देना है यहाँ पर आपको ok कर देना है जैसे आप यहाँ पर ok कर देंगे दोस्तों इस पर आपको बेका जाना है यहाँ से आपको बिल्कुल ही बेकाना है और अभी आपको अपना मुबाइल फून का फेस्बूक एप को फिर खोल लेना है तो दोस्तो फाइनल यहाँ पर मैंने अपना फेस्बूक का यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पर मैंने डाल दिया यहाँ पर आपको दिखाए देगा continue यहाँ पर आपको continue पर click कर देना है और यहाँ पर और एक बार loading यहाँ पर लेगा दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ सा wait कर लेना है और यहाँ पर finally यह पेज आपका सबने में आ जाएका यहाप आपको ओके कर देना है। ओके करने की बाद ही दोस्टो काऊच आपका फीश बॉक बिल को जाएगा यहापर आपदेखिए और दोस्तों यह करने की बाद आपका मुबाईल पॐन का फीश बॉक पर बिलकुल ही अप लोगिन हो जाओगे और दोस्तों फेस्बूक पर 로 perpet?. दोस्तों आप का मॉबाल फोन का फैस बूक पर पर ऑप बूर्म को एसा प्रॉब्ल्म नहीं है। तो उँप्ण़ आप इस प्रॉब्लम को अपको सुद्ध कर सकते हैं। प्रेंट्स मिलते हैं अगला वीडिया पार तब तक के लिए बाइबाई जैहिंद